Three lions and pregnant buffalo. जंगल में तीन शेर खुद को बड़े ही शक्तिशाली समझते थे। उन्हें अपनी ताकत पर बहुत ही घमंड था और वो बहुत ही खूंखार भी थे। एक बार वो तीनों जंगल में घूम रहे थे। तब एक शेर कहता है,
अरे, शिकार करने में कुछ थ्रिल नहीं आ रहा है। किसी का भी शिकार बहुत ही आसानी से हो रहा है। हाँ सच कहा तुमने, पर कर भी क्या सकते हैं? हमारे सामने सबकी सिट्टी बिट्टी गुल हो जाती है और वो आसानी से शिकार बन जाता है। यही है तो हम क्यों ना भैंसों के झुंड पर हमला बोल दे। उन्हीं के साथ शिकार करने में मज़ा आएगा।
तीन शेर जहाँ भैंसे रहते हैं उस ओर जाने लगते हैं कि तभी उनकी नजर प्रेग्नेंट भैंसे पर जाती है। उसे देखकर उन्हें दया नहीं आती, बल्कि अपने शिकार का मजा लेना चाहते थे। तब एक शेर कहता है,
अरे वाह, वो देखो प्रेग्नेंट भैंस, इसी का शिकार करते हैं, बड़ा मज़ा आएगा। वो हमारे सामने गिड़गिड़ाएगी, जान की भीख मांगेगी। <laughs>
तीनों शेर हंसते रहते हैं। बेरहमों को उस प्रेग्नेंट भैंस पर दया नहीं आती। शेर की हंसी प्रेग्नेंट भैंस सुन लेती है। उनके आने की आहट उसे हो जाती है। तब वो कहती है, शेर इसी ओर आ रहे हैं, यहाँ से भागना मतलब जान गंवाने जैसे है। कैसे भी करके हिम्मत से मुझे मुकाबला करना होगा। ये शेर बहुत ही बेरहम है, ये मुझे और मेरे बच्चे को छोड़ेंगे नहीं। भैंस वहां से भागने से अच्छा मुकाबला करने का ठान लेती है। तीन शेर भैंस को घेर लेते हैं। उनकी खूंखार हंसी से अंदर का बच्चा घबरा जाता है। तब भैंस अपने बच्चे से कहती है, घबराओ मत मेरे प्यारे बच्चे, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी। इन शेरों से मैं हिम्मत से मुकाबला करूंगी, हिम्मत से मुकाबला करूंगी, तुम देखते रहना। भैंस पूरी ताकत से शेर पर वार करती है। अपने बच्चे को खरोच न आए इसकी वो पूरी कोशिश करती है। भैंस हार नहीं मान रही थी। तब एक शेर उसे पीछे से मारता है तो दूसरा सामने से। भैंस अब थोड़ी जख्मी हो रही थी। उसी वक्त उसे प्रसव पीड़ा भी शुरू हो रही थी। तब एक शेर कहता है,
अरे भैंस, क्यों इतना दुख सहन कर रही हो? भाग जाओ यहाँ से, नहीं तो हमारी वार से तू बच नहीं पाएगी।
मैं मेरे बच्चे को साहस दिखाना चाहती हूँ ताकि वो मेरे जैसे साहसी बने और तुम जैसों का वो सामना कर सके। डर कर भागूंगी तो वो डरपोक बनेगा, इसलिए मैं मर जाऊंगी पर यहाँ से भागूंगी नहीं। वो तीनों शेर भैंस की हालत देखकर खुश हो रहे थे। उन्हें तो ऐसा ही थ्रिल चाहिए था। पर भैंस अब कमजोर होती जा रही थी। बच्चा भी अब कभी भी बाहर आ सकता था। तब वो सोचती है, मेरा बच्चा किसी भी वक्त बाहर आ सकता है। ये तीनों शेर मेरे साथ साथ मेरे बच्चे को भी खा जाएंगे। मैं मर गई तो मुझे कोई गम नहीं है, पर मैं मेरे बच्चे को खोना नहीं चाहती। अब भैंस बच्चे को बचाने के लिए जोर जोर से चिल्लाने लगती है। उसकी चीख भैंसों का झुंड सुन लेता है। उसकी चीख भैंसों का झुंड सुन लेता है। तब वो सारे प्रेग्नेंट भैंस के पास जाते हैं। वो देखते हैं कि इस हालत में भी वो शेर के साथ कैसे लड़ रही है। तब भैंसों का झुंड शेरों पर हमला बोल देता है। तब एक शेर कहता है,
अरे ये सब कहाँ से आए? अब तो हमें ही जान बचाकर भागना होगा।
वो तीनों शेर भागने की कोशिश करते हैं, पर भैंसे उन तीनों को मार मार कर खत्म ही कर देते हैं। उधर भैंस एक प्यारे से बच्चे को जन्म देती है। अपने बच्चे को आग भर कर देखकर वो भैंस मर जाती है। तब एक भैंस सामने आकर कहता है,
बेटा, तुम्हारी माँ भैंस ने अपनी जान पर खेलकर बच्चे की जान बचाई है। ये माँ बहुत ही साहसी है।
भैंसों का झुंड उस बच्चे की अच्छे से देखभाल करते हैं और उसे हमेशा उसकी माँ की साहस की बातें बताते रहते हैं ताकि वो भी अपने माँ के जैसे बहादुर बने।